हांजी फ्रेंड्स क्या हल चल वेलकम बैक टू माय चैनल तो मैडम साहिबा एंड जनाब दोनों नहीं अपने इंस्टा की स्टोरी पे एक रील पोस्ट की है जिसमें मैडम के जो भगवान कलेक्शन्स के थान वाले कपड़े थे जिसमें उन्होंने गोटा पटी लगा करके अननी वह जोन सुट सिला है ना उन बैकंस के डिजाइन वह सारे खौत्स लगबख 2 शे 3 सूट मैडम ने अपंडोड किया है बना करके लेकिन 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 अभी तक पूरी तरह से वह स्टूत भिक्राई नहीं दिए आए इट मैडम औंजनाब दोनों ने blur करके एक reel बनाया है जिसमें दो तीन suits को combine करके जनाब और माडम ने दिखाया है अपने अपने इंस्टा की story पे कुछ yellow color में है कुछ और color में है कुछ light pink color में है मतलब different shades के अलग-अलग कुछ अनारकली type के suits है इसी तरह के suits माडम ने story पे डाला है तो जिस तरह के comment थे negative comment माडम के channel के उपर में उनके suit को ले करके on the other hand उसी तरह के कुछ positive comments भी जनाब के vlog के नीचे आये हैं जब जनाब ने औरतो कुछ औरतो को गालिया दिये जनाब को तो खैर आदत ही है बद्दुआ देने की लोगों को सुनाने की तो जनाब का जब vlog trending में चला गया जनाब ने अपने ये story पे भी ये चीज़ दिखाई थी कि hashtag trending में मेरा vlog जा चुका है तो जनाब का vlog जब trending में चला गया उसके बाद जनाब के vlog के नीचे काफी comments आने लगे लोगों ने ये कहा कि आप किसी को demotivate मत करो कोई अगर मेहनत कर रहा है तो उसकी कदर करो हर इनसान perfect नहीं होता है लेकिन कोशिश कर रहा है तो आप उसको support करो ये वो फलाना धेमकाना मतलब काफी कुछ कहा गया तो जितने negative comments आए थे उसमें से कुछ लोगों ने positive comments भी किये हैं जनाब के vlog में अब अंदभक्तों ने डर के ये चीज़ की है या फिर genuinely उन लोगों को ऐसा लगता है कि मैडम ने महनत की है तो मैडम को support करना चाहिए ये तो अब अंदभक्ती जाने because जनाब ने भारी मात्रा में भारी मात्रा में कुछ औरतों को बहुत जादा सुनाया है बहुत कुछ कहा है वैसे जनाब ने सुनाया तो उन्होंने कुछ महान काम और कुछ अच्छा नहीं किया ये तो उनकी पुरानी आदत है कि अपनी गलतिया औरतों पे मड़ देना कि कुछ औरतें ऐसी हैं जो की हमेशा नेगेटिव लिखती है हमेशा नेगेटिव सुछती है तो ये तो खेर उनकी thinking की thought process है इसमें हम कुछ कर नहीं सकते लेकिन हाँ कुछ अनभगतों ने कुछ positive comments भी किया है तो खेर चलिए इनके comments के उपर से ध्यान हटा करके आजाते हैं व्लॉग के उपर में इनके post के उपर में जिस तरह से blur करके माडम ने suits दिखाए उसमें भी कुछ खास ऐसा interesting नहीं लगा देखने में नॉर्मल से अनारकली टाइब के suits थे वैसे तो खेर पूरा clearly नहीं नजर आया है क्योंकि इन दोनों ने blur करके वो reel बनवाई है या फिर खुद से बनाई होगी तो कुछ खास वैसा समझ में नहीं आया लेकिन बहुत जल्द आप लोगों को ये देखने को मिल जाएगा कि माडम ने फिर से क्या बलंडर किया है उपर से एक चीज सबसे ज़ादा irritating लगती है इनके व्लॉग में चाहे फिर इंस्टा पे स्टोरी ये लोग जो डालते हैं या reels डालते है जनाब और माडम दोनों ने अपने जो ये है सूटम सूट वाले नए ब्रैंड का जो सौंग इन लोगों ने decide किया है उसके पीछे मतलब हाद धो करके पढ़ गया है ये ना इनकी आदत है किसी चीज के उपर अगर ये पढ़ जाते हैं तो एकदम उसे निचोड करके कही एकदम दम लेते हैं एकदम नहाद हुआ करके उसके पीछे पढ़ चुका है पहले दिल को दिल लगी ना लगे दिल को दिल लगी ना लगे जनाब के हर एक व्लोग में ये गाना एकदम जनाब को चिपकाना ही था एंड सुन सुन करके हर एक इंसान इरिटेट हो जाता था एंड अब इन दोनों ने अपने ब्रैंड सॉंग का जो इन्वेंशन किया है नया सॉंग इन्वेंट किया है उसके पीछे हाथों करके पढ़ चुके है चाहे आप इनके व्लॉक्स उठा करके देख लो या फिर इन्स्टा की स्टोरी उठा करके देख लो इन्स्टा की रील उठा करके देख लो हर जगह पे हर जगह पे एक ही स्टॉंग को चिपका दिया है गाइस मतलब यार किसी चीज के पीछे अगर पढ़ जाना है ना तो मतलब पढ़ ही जाना है जब तक पुरा निचोड नहीं लेंगे न उस चीद से तो इन लोगों का पेट नहीं भड़ता अरे दुनिया में बहुत सौंग है लोगों को पता है कि आपके ब्रैंड का ये सौंग निकल चुका है आप लोग इसको यूस करते हूं ठीक है लेकिन और भी बहुत सौंग है आप अलग-अलग जगा पे उस चीज़ को भी यूस कर सकते हो हाँ जहाँ पे आपके brand के बारे में बात हो रही है जहाँ पे brand से related, suit-up suit से related आप कुछ दिखा रहे हो वहाँ पे आप इस song का use करो तो समझ में आता है मगर हर जगह पे, हर जगह पे इसी song को घुझा दिया है इन लोगों ने मतलब इतना irritating लगता है ना इनका vlog देखने में अधिकतर इनके खुद के subscribers ने comment किया है कि हम तो skip करके देखते हैं अब इनका vlog हम skip करके देखते हैं लिकास इतना जादा arrogant के साथ ये लोग अपने vlog को बनाते हैं इतना जादा fake चहरा दिखाते हैं इनके अधिकतर subscriber इस बात से समझ चुके हैं कि हाँ totally ये लोग fake है इनके जगह पे आप दिव्यांका त्रिपाठी को और उसके husband को आप देख लो उन दोनों का जो bond है ना उन दोनों का जो relationship है मतलब बिलकुल भी fake नहीं लगता बिलकुल भी fake नहीं लगता जैसे वो लोग है वैसे ही वो लोग दिखाते हैं जिस तरीके से ये नहीं कि दिन भर में 1000 पिक्चर क्लिक कर लिया उसमें से कोई एक juice करके जो सबसे better है वो वाला upload कर दिया नहीं वो लोग 24 खंटे जैसे रहते हैं अच्छा bonding है वहीं चीज़ वो upload करते हैं वहीं चीज़ शायद वो vlog भी बनाते हैं तो vlog में भी वहीं चीज़ दिखाते हैं तो वो होता है एक true love उसे कहते हैं bonding कि हाँ चलो bonding है love marriage की है तो bonding है relationship बहुत pure है and एक दम genuine है reality दिखाते है reality चेक देते हैं लोगों को लेकिन ये लोग ये लोग तो मतलब सिर्फ vlog के चकर में एक दूसरे को लाड करते हैं मैं लाड करती हूँ guys मैं अपने जनाब को लाड करती हूँ ये मेरा लाड है इनके लिए कि मैंने इनको आईफोन 16 प्रो मैक्स गिफ्ट किया है मतलब इनकी मा नहीं इनको लाड करती है मैं आपको समझा रही हूँ न ये मेरे man child है मेरे पहले बच्चे यही है तो मैं लाड करती हूँ लाड में भले मैंने इनको बिगाड दिया है मैंने अपने सारे पैसे इनके पीछे खर्च करती है लेकिन guys guys ये मेरे लाड है guys आप लोग समझे हूँ मेरे लाड है ऐसा कौन सा लाड मतलब अपने बच्चे पे लाड नहीं करेगी अपने बच्चे को कुछ खरीद करके नहीं देना है man child को खरीद करके देना है because अगर man child को नहीं दिया तो बतले में man child तो घर से ही बार निकाल देगा फिर madam कहां जाएगी वैसे तो खर madam ने ये जितना भी राइता फैलाया है suitum suit का इसमें जहां तक मुझे समझ में आता है madam का ही contribution है सारे investment madam ने ही किये होंगे because ये नल्ला निकमा खुद तो दिन बर घर में बैठा रहता है इसके पाद खुद तो मतलब दो रोटी खाने की इसकी आउकात नहीं है तो ये madam के पीछे क्या ही invest करेगा इसलिए इसलिए madam जान मूझ की जनाब को हमेशा pamper करते रहेगी चाहे इनको कोई कितनी भी गालिया दे दे कोई कितना भी कुछ भी कहले कि जनाब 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 करते रहते हैं लेकिन फिर भी ये जनाब जनाब करती ही रहेंगी तो ये कौन सा लाड है मुझे समझ में निया था इसे ही कहते हैं इसे ही कहते हैं कि जब इंसान के पास में ज़्यादा पैसा होता है तो वो फाल्तू की चीजों पे इतना खर्च करता है, पैसे की कदर नहीं करता, इस ही situation पे लोग इस तरह की बाते कहते हैं, क्योंकि माडम ने ये जीज़ की है, पैसे खर्च कर करके इंसान को बिगार देना ये इनके खांदान की आदत है चाहे वो फिर कोई भी हो मैडम, जनाब, चबूत्रा तीनों में से कोई भी हो चबूत्रा ने भी फाल्तू के पैसे खर्श करकर करके रिजा रिहान को खराब कर दिया है मैडम ने फाल्तू के पैसे खर्श करकर कि दूसरे को लाड करे, आज तक कभी मैंने ये नहीं देखा कि जनाब ने कहा होगा कि ये मेरा प्यार है, ये मेरा लाड है मेरी दिप्पी के लिए, कुछ भी नहीं, बस एका दो बार क्यूटीज चली जाओ, या फिर एक दो बार बैग लाकर के गुची के बैक्स लाकर के द जाता है, तो खेर, ये है इनके व्लोग में इनकी नौटंकी और ये है इनकी आदद की, किसी चीज के पीछे एकदम पढ़ जाना है, तो मतलब पढ़ जाना है, तो फिलाल इन लोगों ने अपने सौंग के ऊपर पूरा एकदम ध्यान दिया हुआ है, कि उसके पीछे चुके हैं, अब देखिए, बहुत जल्द ये लोग परदा भी हटा देंगे, जो रील इन लोगों ने डाली है, उसको भी क्लियर करकर के बहुत जल्द देखने को आप लोगों को मिल जाएगा, मैडम का न्यू कलेक्शन, न्यू ब्रैंड, तो आगे फिर पता चलेगा कि क बरूर करिएगा, एन में निचान को सब्सक्राइब कर दीजेगा, तब तक के लिए अपने ध्यान रखिएगा, एव नाइस डे, बाबाई